नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने किचन में। आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ एक बहुत ही कॉमन सी लेकिन बहुत ज़्यादा यूजफुल ग्रेवी की रेसिपी। ये वाली ग्रेवी होटल, ढाबा, रेस्टोरेंट वगैरह में बनाई जाती है और यकीन मानिए कि आप इस ग्रेवी में कम से कम पचास से भी ज़्यादा सब्जियाँ बना सकते हैं। और इस ग्रेवी की जो सबसे ख़ास बात है, आप इसको स्टोर कर सकते हैं फ्रिज में एक सप्ताह के लिए और फ्रीजर में महीने भर के लिए भी आप इसको बना के रख सकते हैं। तो जब भी आप थोड़ा लेजी फील करें, ग्रेवी को फटाफट निकालिए और अपनी मनपसंद मज़ेदार सी सब्ज़ी बना लीजिए। तो वीडियो पूरा देखिए, चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करें, फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ के साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, इससे मेरी सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। तो आइए फिर शुरू करते हैं। ग्रेवी बनाने के लिए मैंने ये दो बड़े चम्मच तेल लिया है। तेल इस ग्रेवी में थोड़ा सा ज़्यादा जाएगा क्योंकि हम इसे स्टोर करने वाले हैं और तेल एक बहुत ही अच्छे प्रिजर्वेटिव का काम करता है। जैसे ही तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा, इसमें हम डाल देंगे आधी चम्मच जीरा, दो से तीन हरी इलायची, दो से तीन लौंग जिसको मैंने कूट के ले लिया है और एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का। और इन सब के भुन जाने के बाद अब हम इसमें डालेंगे ये चार से पाँच बड़ी प्याज जिनको मैंने पीस लिया है। प्याज के साथ के साथ ही इसमें मैंने कुछ लहसुन की कलियाँ और दो टुकड़े अदरक भी पीस लिया था। ग्रेवी की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से थोड़ी सी कम ज़्यादा कर सकते हैं। प्याज को हमें बहुत ही अच्छे से पकाना है जब तक कि प्याज का कलर चेंज ना हो जाए और जो इसमें पानी दिखाई दे रहा है ये पूरा सूख ना जाए। मीडियम टू लो फ्लेम पे हम कम से कम सात से आठ मिनट प्याज को भूनेंगे। और देखिए प्याज का कलर चेंज हो गया है। अब इसमें हम कुछ सूखे मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, आधी चम्मच जो रेगुलर हम लाल मिर्च यूज़ करते हैं वो, आधी चम्मच हल्दी पाउडर और आधी चम्मच नमक डाल दिया है। एक बड़ा चम्मच सूखा धनिया पाउडर। प्याज के साथ मसाले भूनने से मसालों का कलर और फ्लेवर दोनों बहुत ही अच्छे निकल के आते हैं। और ये आधी चम्मच के करीब ही मैंने डाल दी है इसमें कसूरी मेथी। और इन सभी मसालों को प्याज के साथ अब हमें भून लेना है। गैस का फ्लेम बिल्कुल मैंने लो पे रखा हुआ है, धीरे धीरे इसको भूनेंगे। और ये एक चम्मच मैंने डाल दिया है पनीर का मसाला। इसकी जगह आप चाहें तो गरम मसाला भी ले सकते हैं। थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए मसालों को प्याज के साथ अच्छे से पका लेंगे।
इसे पकाना बहुत ही ज़रूरी है, जब तक कि इसमें से पूरा तेल ऊपर की तरफ़ छुटने ना लग जाए, तब तक आपको मसालों को पकाना है। तभी आप इसको जब स्टोर करेंगे तो ये ज़्यादा लंबे टाइम तक सही रहेगी। यहाँ पे देखिए, मसालों में से तेल निकलना शुरू हो गया है। और अब इसमें मैंने ये चार बड़े टमाटर पीस के डाल दिए हैं और इसके साथ ही डाल दी है दो चम्मच मलाई और एक चम्मच दही। दही और मलाई को फेंट के ही लेना है। मैंने दही और मलाई ली है, आप इसकी जगह चाहें तो तीन चार काजू टमाटर के साथ पीस के ले सकते हैं। आधी चम्मच हम इसमें डाल देंगे चीनी। चीनी की जगह आप गुड़ भी ले सकते हैं। चीनी या गुड़ जो हमारे ग्रेवी के मसाले हैं, इनको बैलेंस करेगा और एक बहुत ही अच्छा टेस्ट भी आएगा। और अब इसे बीच बीच में हम चलाते ज़रूर रहेंगे। देखिए, ग्रेवी में ऊपर से आप तेल देख सकते हैं, निकलना शुरू हो गया है। थोड़ी देर इसे और पका लेंगे बीच बीच में चलाते रहेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम टू लो पे ही रखेंगे, हाई फ्लेम पे नहीं पकाना है, नहीं तो ग्रेवी नीचे से जल भी सकती है। ये देखिए कितनी मज़ेदार ग्रेवी बन गई है। इस तरह की ग्रेवी अगर आप अपने फ्रिज में बना के रख सकते हैं तो आपके बहुत सारे काम आसान हो जाते हैं। कई बार होता है कि हम बहुत ज़्यादा लेजी फील करते हैं, कई बार ऐसा भी होता है कि हमारा बहुत ज़्यादा कुछ झंझट करने का दिल नहीं करता। तो अगर इस तरह की ग्रेवी आपके फ्रिज में पड़ी है तो आप फटाफट से कोई भी अपनी मनपसंद सब्ज़ी इसमें बना सकते हैं। बस आपको करना यही है कि एक चम्मच आप तेल लें, उसमें थोड़ा सा जीरा डाल के जो सब्ज़ी आपको बनानी है उसको थोड़ी देर के लिए भून लें और उसके बाद ये ग्रेवी मिक्स कर दें। आपकी मज़ेदार सी सब्ज़ी बनके तैयार हो जाएगी। आप इसमें चाहें तो मसाला पनीर, कढ़ाई पनीर पनीर टिक्का, भरवा बैंगन, भरवा भिंडी, अब जो मर्ज़ी आपको सब्ज़ी पसंद हो वो इस ग्रेवी के साथ बनाई जा सकती है। तो देखिए मैंने इसमें पनीर के कुछ पीसेस भून के डाल दिए तो ये पनीर मसाला बन गया। आप अगर पनीर वगैरह बना रहे हैं तो आपको इसमें अलग से छोंक लगाने की ज़रूरत नहीं है, बस ग्रेवी को गर्म कीजिए और उसके अंदर पनीर को मिक्स कर दीजिए तो आपकी पनीर की सब्ज़ी तैयार हो जाएगी। और अगर आप इसको कढ़ाई पनीर बनाना चाहते हैं तो ग्रेवी को गर्म करके आप इसमें पहले जो सब्ज़ियाँ आपने भून के रखी हैं वो डाल लें, उसके बाद आप पनीर डाल दें और आपका मज़ेदार सा कढ़ाई पनीर बनके तैयार हो जाएगा। कलर देखिए इसका कितना ज़बरदस्त आया हुआ है। अभी देखिए हम इससे बनाएँगे कढ़ाई पनीर। तो ग्रेवी को आपको गर्म कर लेना है और अब इसमें डाल देंगे हम पहले पनीर।
और इसके बाद जो हमने प्याज, शिमला मिर्च भून के रखी हुई हैं, हल्की सी फ्राई करके वो इसके अंदर मिक्स कर देंगे। तो आपकी बहुत सारी प्रॉब्लम सोल्व हो जाने वाली है, बहुत सारा आपका टाइम बच जाएगा। जब भी आपको थोड़ा सा भी लेजी फील हो रहा है तो आप इस तरह से झटपट अगर आपके पास फ्रिज में ग्रेवी पड़ी है तो अपनी मनपसंद कोई भी सब्ज़ी बना सकते हैं। ये देखिए कितना बढ़िया हमारा पनीर कढ़ाई वाला बनके तैयार हो गया है। इसी तरह से बिल्कुल आपको इसमें भिंडी, प्याज, शिमला मिर्च, जो मर्ज़ी सब्ज़ी चाहें बना सकते हैं। बस इसको अच्छे से गर्म करके इसके अंदर सब्ज़ी मिक्स कर दीजिए। मसाला आलू भी बहुत ही बढ़िया बनते हैं। बस एक चम्मच तेल में आपको आलू को पहले भून लेना है, उसके बाद ये ग्रेवी डाल के मिक्स कर देनी है। तो कैसी लगी आप सभी को आज की हमारी ये मज़ेदार सी ग्रेवी की रेसिपी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें। चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। लग रही है ना एकदम मज़ेदार ढाबा रेस्टोरेंट वाली सब्ज़ी। और यकीन मानिए इसका टेस्ट भी इतना ज़बरदस्त आता है। और देखिए हमने इसमें सिर्फ प्याज और टमाटर डाले हैं, बाकी कोई चीज़ नहीं डाली और फिर भी हमारी इतनी अच्छी ग्रेवी बन गई है। आप इसको और भी रिच बनाने के लिए इसमें काजू डाल सकते हैं, मखाने डाल सकते हैं या चाहें तो खरबूजे के बीज अगर आपके पास पड़े हैं तो वो भी डाले जा सकते हैं। ग्रेवी को स्टोर करने के लिए कुछ ज़रूरी बातें मैं आपको बता देती हूँ। सबसे पहले तो आपको ग्रेवी को स्टोर करके रखने से पहले इसको अच्छे से ठंडा कर लेना है। नंबर दो, आप किसी एयर टाइट डब्बे में इसको भर के रखिए। अगर आप दो चार दिन या एक सप्ताह के लिए रख रहे हैं तो आप इसको फ्रिज में रख सकते हैं। अगर आप लंबे टाइम के लिए रख रहे हैं तो आप छोटी छोटी डब्बियों में डाल के इसको फ्रीजर में स्टोर करें। कोई भी सब्ज़ी इस ग्रेवी के अंदर ऐड करने से पहले आप एक चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें, इसको अच्छे से गर्म कर लें। उसके बाद अगर आप कोई कच्ची सब्ज़ी ले रहे हैं तो उसको पहले आप एक चम्मच तेल में हल्का सा सोटे करके ही डालें। और ग्रेवी डालने के बाद बहुत ज़्यादा देर तक इसको पकाने की ज़रूरत नहीं है, आपकी झटपट से सब्ज़ी बनके तैयार हो जाएगी। मसाले आप नमक मिर्च वगैरह आप एक बार ज़रूर चेक कर लें, क्योंकि सब्जियां डालने के बाद हो सकता है कि इसमें मसाले थोड़े से आपको कम लगें।